गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जीएस कैक्सूल में आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तयारी अच्छी चल रही होगी अगर आप लोग चैनल पर नए है तो रेगुलर एक्जाम अपडेट्स, करेंट अफेर्स और स्टेडी मैटरियल के लिए चैनल को फ्रीज सब्सक्राइब कर लीजेगा इस वीडियो में हम जो जो इंपोर्टेंट आर्टिकल्स है हमारे एक्जाम से सम्मंदि तो इनको देखेंगे यह काफी बड़ा एक आर्टिकल है मादेमिक शिक्षा में जल्द भरे जाएंगे समूगा के ग्रूप डी के आपके 22,000 से अधिक पत मादेमिक शिक्षा विवाग में समूगा के 22,230 पतों को शीगर भरने की तैयारी है यह सभी बड़तियां आपकी आउट्सोर्सिंग के माद्याम से फिर देखिए वही गूम फिर के कॉन्ट्रेक्ट बेसिस पर यह बड़तियां की जाएंगे मंडल स्तर पर पात्रों का चैन का रिह भरतियां पूरी की जाएंगी इसके लिए मंडल स्तर पर मंडला युक्ट की दिशा निर्देशन में भरती अभियान चलाया जाएगा यहां पर धोला सा देख लेते हैं उन लेकर निया है कि माद्यमिक शिक्षा विभाग में समूग हा जिसमें परिचारक समेथ अन्यपत शामिल है यह कुल 42,0170 स्वीक्रत पद हैं इनमें राज्का किये कि 144 पद हैं जबकि सहाहत्हा प्राप्त माद्यमिक विद्यालों में 42,066 पद स्वीक्रत हैं इन स्विक्रित पदों में 50 फीजदी से भी कम, कुल 19,844 पद सहायताप्राप्त, माध्यमिक विद्यालोग और 66 पद परिचारक अत्वा सम्मु घाके भरे हुआ है, तो आप देखिए ये फिर से वही आउट्सोर्सिंग वाला रेगुलर भरती तो आने रही है, सारी कॉंट् कंट्रोलर थे उस समय उनके उपर भी गाजगरने की तयारी हो रही है, उत्तर पुस्तिका पदले जाने में तीन अल्ट्रेडी हो चुके हैं दिलंबित, आयोग का मानना है की हुई है मानविय भूल, उत्तर परदेश लोकसेवा आयोग की PCSJ 2022 मुख्या परिक्षा में इस पूरे मामले में आयोग का मानना है की मानविय भूल से ऐसा हुआ है, इससे ना तो किसी प्रकार की गोपनिय अता भंगुई है और ना ही कोई आपराधिक कदाचार हुआ है, यह काम तीन ऐसी अनुभवी महिलाओं के जिम्मे था जो लंबे समय से यही काम कर रही थी, तो देखिए, उनसे यह गलती हुई है, आयोग ने इस मामले में तीन जिम्मदार लोगों को निलंबित करते हुए, एक उपसचिव के खिलाफ अनुशाष्णा आत्मा कारेवाई शुरू की है, जबकि एक सेवा निवरत सहायक समिक्षा धिकारी के खिलाफ कारेवाई के ल आनुविया भूल के कारण उसी अंक तालिका के दूसरे प्रिष्ट पर जिस पर सम्बंदित विशाए के 25 अभ्यरतियों के अंकों का विपरण होता है, चस्पा हो गया, तो गलत पेश पर यह मास्टर कोडिन का मानना है, शिपक गया, इसके अलावा हित में होगा फैसला, लोकस्तिव आयोग पारदर्शिता के लिए इस परिक्षा में शामिल सभी परिक्षार्थियों को उनकी उत्तर पुस्तिक आए, दिखा रहा है, यह आपने देखी लिया होगा, इससे संबंदित एक और आर्टिकल है, वो भी देखते है, PCSJ का परिणाम बदला तो आयोग क कॉपियां बदले जाने के बाद जो परिस्तितियां उत्पन हुई है, उसमें उत्तर पुर्देश लोकसेवाय आपके सामने परिक्षा परिणाम शैंशोदित करने की नौबत आ गई है, और यह आयोग के लिए बड़ी चुनाती बन सकता है, सवाल उठ रहे हैं कि अगर प पता था कि सिर्फ एक अभ्यर्ती शमण पांडे की कॉपि बदली गई है, लेकिन जब 50 अभ्यर्तियों की कॉपियां बदले जाने का मामला सामने आया, तो मुख्य परिक्षा में शामिल 3,099 अभ्यर्तियों के मन में तमाम आशंकाएं उठने लगी है, और इसके लावा ज अभ्यर्तियों को परिक्षा में शामिल होने के लिए अधिक्तम 4 अवसर प्रदान किये जाते हैं, पृत्यों की कॉपियां बदली है, उनमें से कुछ ऐसे अभ्यर्ति भी हो सकते हैं, जिनका इसबार अंतिम अटेम्ट था, तो ऐसे अभ्यर्तियों को आयोग को एक मौका आउर देना चाहिए, ऐसाइन का कहना है, तो देखते हैं, आयोग इसमें क्या निया लेता है, सबसे बड़ी समस्य यही आ रही है, जो candidate बहुत कम margin से cutoff से निकला है, लेकर अगर उसके अभी हाँ पर marks बढ़ेंगा, तो फिर आयोग सीटे नई generate कहा से करेगा, तो यह सबसे FAT 2023 ही होगी भरती, अधिनस्तेवा चैना आग ने चारी किया विग्यापन, 8 जुलाई से आपके विग्यापन शुरू हो जाएंगे, 7 अगस्तक लास्ट डेट है और 15 अगस्तक यह form भरे जाएंगे, तो जो भी इसमें eligible है, special vacancy दी मैंने कल आपको एहरता है, इसकी दिखा काफी बहुत specific इन्होंने BCG का कुछ दोश्थाल का मांगा है, तो मुझे ने लगता हूँ, ज्यादातर candidates के पास होगा, तो cutoff तो इसमें बिल्कुल लो जाएगी, जैसे अन्या medical exam में जाती है, तो जो भी eligible हैं लेकिन इस form को 8 जुलाई से आप भर सकते, लेकपाल का विग् नहीं किया, अब आयोग के पास होगी मुख्य परिक्षा के हर अभ्यरति की handwriting, तो ये news है important, PCSG मुख्य परिक्षा 2022 में अभ्यरतियों की कॉप्पियों में अदला बदली पकड़े जाने के बाद, उत्तर परदेश लोक्सिव आयोग ने उन सभी अभ्यरतियों की handwriting को संरक् करने का नेडने लिया है, जो मुख्य परिक्षाओं में शामिल होते हैं, तो ये थोड़ा से इनोंने नया तरीगा निकाला है, अब देखते हैं कितना इससे प्रभाव कड़ेगा, लेकिन इस बार जो विवात खड़ा हुआ है, उससे कहीं ना कहीं आयोग की साख चिक्षा अधिकारी के 360 पद रहेगा एक खाली, नहीं मिले योग्यवर्ती वही देखिए, जितने भी मैडिकल ऑफिसर के पद आते हैं, यूपी पीसी से या लोग सिवायोग से, वो हमेशा खाली जाते हैं, क्यूंकि ज्यादा तर आपको बताया, ट्राइवेट सिर्फ 51 पद पर ही चैन हो शुका है, तो आप देख लिए 411 में से मात्र 51 पोस्ट आपकी भरी गई है, बागी 360 पद आपके इसमें खाली चले गए है, आज बात यह है कि जिन 51 पद पर चैन हुआ है, वो सभी पद आपके अनारक्षी शेनी के है, आरक्षी शेनी के एक इसमें कोई भी पद यहां पर आपका या सूटेबल केंडिडेट आए उपको नहीं मिला, तो यही देखिए आज के सारे इंपॉर्टन अपडेट्स थे, बागी कोई और इंपॉर्टन अपडेट्स आएगा, मैं आपको बता दूँगा, बाखी आपने देख लिया हुगा